हेलो गुर्मॉर्णिंग अलफे स्टूडेंस आज हम हिंदी की पुस्तत पढ़ेंगे कख्षा दोगी जिसका नाम है नवीका चलिए स्टूडेंस पुस्तत खोलते हैं यह स्टूडेंस आज हम करेंगे पाट साथ विज्ञापन नई सोच प्रिश संख्या 44 चलिए स्टूडेंस विज्ञापन यानि विज्ञापन को हम कहते हैं एड इंग्लिश में हम एड कहते हैं एडविटेजमेट जिससे हम अपनी चीजों को उसके अच्छे गुण बताकर चीजों को बेखने की कला को विज्ञान कहते हैं अपनी वस्तू के गुण बताकर उसे बेचने की कला ही विज्ञापन है यहां कुछ फेरी वालों के चित्र दिये रहे हैं यदि यह अवास ना लगाएं तो क्या इनकी चीज़े विखेंगी सोचा कभी आपने इस बारे में फेरी वाले जब आते हैं गली में आते हैं रोट साइट पर खड़े होते हैं तो कितनी अपनी चीजों के बारे में अच्छे अच्छे उसके गुण बताकर उसकी चीजों की लिए बेखने के लिए अवाज लगाते हैं उनका विज्यापन करते हैं ताकि लोग सुने भिंडी ले लो पुन्या सोचने लगी कि अपनी सब्जी की कितनी विशेषता बता रहा है पर जो भी हो इतनी जोर जोर से अपना समान बेचने के लिए चिलाना कितना कठिन है तभी दूसरी ओर से फलवाला आया और वह गा रहा था मिश्री हो रहे हैं धर्बूजे जैसी लीची ले लो अरे यह भी खूब जोर जोर से वाज़े दे रहा है अवास सुनकर पुन्या उसके पास पहुची और बोली क्या है क्या है आपके पास फलवाला यह रसीली जामुने यह मोती के दानों वाले अनार शर्बत हो रहे हैं अम्रूर सोने जैसे पपीता बस बस बस बाकी लाल लाल सेब चितरी वाले केले तो मैं देगी रही हूँ पुन्या बोली हाँ मलाई जैसे केले और गर्मियों की सोगात यह खुश्पूदर आम भी बेजोर हैं फलवाला तारीफ किये जा रहा था एक किलो आम लेकर पुन्या घर आई अब घर आकर उसने विग्यापन करती है तुमने टीवी पर तो कोका कोला नूडल्स फेस क्रीम स्कूटर और ना जाने कितनी चीजों के विग्यापन देखे होंगे हां बड़े मज़दार होते हैं वे उन्हें देखका चीजों उन चीजों के लिए मन लल्चाने लगता है हां इसलिए तो जुल खर्च नहीं बनना चाहिए ये हमारे खर्चे बढ़ा देते हैं और खुद लाब कमाते हैं और ये फेरी वाले पुझा नहीं ये तो आपको सूचना देते हैं कि आपको बजार भी नहीं जाना पड़ता वस्तु को घर पर ही आप अपनी पसंद से जाच परकर सूंग समझ कर ले सकते हैं ये बड़ी-बड़ी कंपरियों की तरह भारी मुनाफ़ा नहीं कमाते हाँ ठेले वालों से मा भी छाट-छाट कर मोलभाव करकर सबजी लेती हैं पुन्या रानी तुम्हें भी मज़ा आता है ना ऐसे खरिदारी करने पर हाँ भीया स्कूल में हुई फै लुक्री करते हैं और वो बडरी-बड़ी कंपरियों की तरह लाब नहीं कमाते बलकि उनसे तो हम जो भी wi सबजियां फाल प्रूट method है चाहट कर ले सकते हैं और उनका मोलभाव भी कर लेती हैं लेकिन बडरी-बड़ी कंपरियोंसों के अजर्ट के समान भ्यष्ते हम उन खर्चे बढ़ा देते हैं और इसी से क्या होता है उनको लाव होता है उनको प्रॉफित हो जाता है तो इस तरह से हमें उनकी कहें में नहीं आना चाहिए हमें अपना मन नहीं लचा आना चाहिए तो आई होप स्टुडेंस आपको यह पाठीज समझ में आया होगा कि बाई स्टेए सेफ और स्टेए है जिन वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए थैंक यू